नमस्कार मित्रों, आयुर्वेदिक जानकारी को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और चमत्कारिक औषधि पौधा। ये जो आप देख रहे हैं, इस चमत्कारिक औषधि का नाम है पारिजात। ये देखिए दोस्तों, ये पारिजात जिसको हरसिंगार भी बोला जाता है, ये अभी पुष्पित अवस्था में है, इसमें फूल आए हुए हैं। अभी देखिए ये इसके पत्ते हैं, आप देख सकते हैं। ये पत्ते काफ़ी खुरदरे होते हैं। ये देखिए इसमें चिकनाहट नहीं होती है, खरखर की आवाज़ बोलती है अगर हम इसमें उंगली चला। देखिए दोस्तों, ये आयुर्वेदिक औषधियों में बहुत ही अच्छी औषधि है और यह अनेक बीमारियों के काम आती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीक़ा के वीडियो आप तक पहुंचते रहें। ये देखिए दोस्तों, ये पूरा का पूरा जो छोटा सा भी पेड़ है, ये हरसिंगार का है। इसको पारिजात, हरसिंगार आदि नामों से जाना जाता है। दोस्तों, ये बात शामक है, कैसा भी बात क्यों ना हो, इसके प्रयोग से सभी प्रकार का बात नष्ट हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पर जंगल में ये काफ़ी पेड़ लगे हुए हैं। एक ये पेड़ है और ये देखिए एक ये पेड़ लगा हुआ है, वहाँ पर धूप है इसलिए ये है। दोस्तों, अगर आपको गठिया बात है, साइटिका की प्रॉब्लम है, या फिर घुटनों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, बात रखते हैं, किसी प्रकार का बात है, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करता है। आप क्या करेंगे, इसका तेल बनाकर प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप बात संबंधी बीमारियों में इसका तेल का प्रयोग करते हैं तो फिर ये काफ़ी हद तक आरामदायक होगा। दोस्तों, इसके पंचांग को ले लीजिए। ये पंचांग है जो ये है, इसे तोड़ लीजिए और तोड़ करके आप इसको आप सरसों के तेल में डाल करके और आग पर चढ़ा करके खूब पकाएं, और जब पकते पकते तेल मात्र शेष बचे तो उतार करके छान करके रख लें और फिर इसका प्रयोग करेंगे। अगर आप इस तेल की मालिश करेंगे अपने जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में, तो फिर ये बहुत ही अच्छा आरामदायक होगा। दोस्तों, इसके अलावा आप इसका चूरन भी बनाकर प्रयोग कर सकते हैं। आप हरसिंगार के पंचांग में निर्गुंडी और गोरखमुंडी, निर्गुंडी, गोरखमुंडी और हरसिंगार, ये तीन औषधियों को कूट पीस लें और फिर चूरन बना लें। और अगर आप गुनगुने जल के साथ सेवन करते हैं तो फिर यह प्रयोग आपके बात को ख़त्म कर देगा। किसी प्रकार का बात क्यों ना हो, उसको दूर करने का यह अद्भुत गुण रखता है हरसिंगार पारिजात। दोस्तों इसका प्रयोग कीजिए। और इसके अलावा यह हरसिंगार उस जो लकवा होता है, जो उस लकवा में भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है। जो मैंने अभी योग बताया है, इसी तेल को अगर आप लकवाग्रस्त अंग पर मालिश करते हैं रोज़ाना, तो फिर धीरे धीरे उस लकवाग्रस्त अंग में भी जान आनी शुरू हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही कमाल का चीज़ है, ये काफ़ी मिलता है और मंदिरों में मंदिरों में और बाग बगीचों में यह लगा हुआ मिल जाता है। आप इसको पहचान लीजिए और अपनी बात संबंधी बीमारी में इसको प्रयोग कीजिए। किसी प्रकार का बात क्यों ना हो, चाहे वह सूजन हो या फिर दर्द हो, कमर दर्द, गठिया बात, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और साइटिका, सभी प्रकार की बीमारी में, सभी प्रकार के दर्द में और सभी प्रकार के सूजन में आप इस हरसिंगार का प्रयोग कर सकते हैं, इस पारिजात का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।